Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि ISO के बारे में कि ISO क्या होता है, इसका यूजेस के बारे में, आखिर में ISO का यूज हम लोग कहाँ करते हैं, इसके टाइप के बारे में, आखिर में ISO के टाइप कितने होते हैं। स्टूडेंट अगर चैनल में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हो सके टॉपिक समझ आने पर वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए स्टूडेंट सबसे पहले समझते हैं कि ISO क्या होता है। तो मैंने यहाँ पे एक्सप्लेनेशन साथ लिख के बताइए ISO के बारे में, लिखी हुई है कि ISO क्या होता है, उसका साथ एक्सप्लेनेशन तो लिखी हुई यहाँ पे।
ISO का full form International Organisation for Standardization होता है और हिंदी में अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन होता है। यह एक प्रकार का क्वालिटी स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट है जो व्यवसाय, संस्था या फिर उद्योग को दिया जाता है और इसमें डेढ़ सौ से भी ज़्यादा देश ISO के सदस्य है। मीन्स कहने का मतलब यही हुआ कि ISO का फुल फॉर्म आप देख सकते हैं लिखी हुई क्या है कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर Standardization होता है। मीन्स ये एक तरह का अंतर्राष्ट्रीय मीन्स वर्ल्ड वाइड वेब पर ये काम करता है ऑर्गेनाइजेशन। ये यहाँ पर क्या काम करता है, यहाँ पे एक तरह का ये क्वालिटी स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट देता है। वो किसको देता है, यहाँ पे एक तरह का जो बिजनेसमैन है, जो यहाँ पे एक तरह का इंस्टीट्यूट है, जो कंपनी है, उसको ये एक तरह का सर्टिफिकेट देता है कि आप अपनी कंपनी को एक सही ढंग से चलाएं और जो प्रोडक्ट बनाए वो बढ़िया प्रोडक्ट को बनाए। इसमें डेढ़ सौ से भी ज़्यादा देश हैं ISO के सदस्य हैं। ठीक है, चलिए थोड़ा इसके बारे में और भी समझ लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने लिख के बताइए पॉइंट बाय, यहाँ पे लिखी हुई क्या है। ISO का स्थापना तेईस फरवरी नाइनटीन फोर्टी सेवन में हुई थी और इनका हेड हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, जो कि ISO की पहली बैठक लंदन में चौदह अक्टूबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स में हुई थी। ठीक है, यहाँ नीचे पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि ISO ये कंपनी या संस्था की जांच करती है, जैसे कि गुणवत्ता, प्रोडक्ट की क्वालिटी, ग्राहक समाधान, शुद्धता और मैनेजमेंट सिस्टम इत्यादि की जांच के बाद जब प्रमाण होता है कि ये कंपनी या संस्था सही तरीके से चल रही है तब ISO द्वारा ये प्रमाण पत्र दिया जाता है। इसका मतलब यही है कि ISO जो एक तरह का जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो इंटरनेशनल लेवल पर जो काम करती है, वो कोई भी अगर कंपनी इससे जुड़ना चाहती है तो सबसे पहले यहाँ पे ISO क्या काम करती है, वो कंपनी या संस्था की बढ़िया तरीका से जांच करती है कि आखिर वो जो प्रोडक्ट बना रही है उसकी गुणवत्ता क्या है, प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या है, ग्राहक समाधान क्या है कि ग्राहक जब इसमें कोई प्रॉब्लम हो इस प्रोडक्ट में तो उसको कैसे समाधान करेगा, उसकी शुद्धता क्या है, अगर वो कोई खाने पीने की चीज़ है तो या फिर मैनेजमेंट सिस्टम और इत्यादि पे ये वहाँ पे काम करती है, तभी जाके ISO उसको एक तरह का सर्टिफिकेट देती है और वो सही तरीका से जो कंपनी चल रही है तभी जाके उसको एक तरह का यहाँ पे इंटरनेशनल लेवल की सर्टिफिकेट दी जाती है वो कंपनी को। ठीक है, इसके नीचे के पॉइंट में आप लिखी हुई क्या है कि ISO प्रमाणीकरण अपने व्यापार विश्वसनीयता के साथ व्यापार में सुधार के लिए मदद करता है। मैं इस कहने का मतलब क्या है कि अगर कोई कंपनी अगर ये ISO के साथ जब जुड़ जाती है तो उसको एक तरह का विश्वसनीयता दी जाती है कंपनी को, उसके बाद उसको व्यापार में कैसे सुधार करे उसके लिए मदद करती है। ठीक है, कि आगे पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि ISO मानकीकृत करता है कि संस्था और उद्योग में शामिल व्यवसायों और संगठनों को सूचना और प्रक्रियाओं का संबंध कैसे किया जाता है पर उनके लिए ISO नियम को लागू नहीं करता है। मीन्स कहने का मतलब यही है, ISO के साथ जो संस्था है, जो उद्योग है, जो शामिल है, व्यवसाय करते हैं उनके साथ, तो उनको एक तरह का सूचना और प्रक्रिया के बारे में बढ़िया तरीका से उसे प्रबंधन कैसे करे, कैसे इसको सही ढंग से अपना जो कंपनी है, जो अपने जो संस्था है उसे चलाए, ठीक है। तो ISO इस पर बहुत ज़्यादा वर्क करता है और उसको बढ़िया तरीके से सूचित करता है, ठीक है, लेकिन उसको एक तरह का लागू नहीं करता है, ठीक है। वो सिर्फ उसे वो सूचित करता है कि आप जो यहाँ पे जो Organisations चला रहे हैं तो उसे सही ढंग से चलाएं और उस पर एक तभी जाके उसे सर्टिफिकेट देती है, ठीक है। चलिए सटीक भाषा में कहा जाए कि ISO क्या है, तो हम सटीक भाषा में कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि ISO यह एक स्वतंत्र संगठन है जो कंपनी या व्यवसाय द्वारा निर्माण किए जाने वाले उत्पादन और सेवाओं की गुणवत्ता, सुरक्षा, ग्राहक समाधान, शुद्धता और दक्षता के लिए ये संस्था एक क्वालिटी स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट प्रदान करती है, ठीक है। यूजेस के बारे में जानते हैं कि ISO का यूज कहाँ पे किया जाता है, तो चलिए इसका यूज के बारे में जानते हैं और इसके फायदे के बारे में जानते हैं। जब एक कंपनी अब ISO के सदस्य जब हो जाती है तो उसको क्या फ़ायदा होता है। यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट में मैं लिख के बताइए, लिखी हुई क्या है कि एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त क्वालिटी स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट है। मीन्स कहने का मतलब यही है कि अगर एक कंपनी अगर ISO का सदस्य जब बन जाती है तो उसे एक तरह का अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर उसे एक तरह का यहाँ पर सर्टिफिकेट मिल जाती है कि वो जो कंपनी है उसकी जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है, ठीक है। सेकंड पॉइंट में यहाँ पर लिखी हुई क्या है कि व्यापार के बीच बढ़ती प्रतिस्पर्धा के साथ यह क्रम बाजार में बनाए रखने के लिए उत्पादन और सेवाओं के लिए उच्च गुणवत्ता प्रदान करने के लिए महत्वपूर्ण है। मीन्स कहने का मतलब यही है, व्यापार के बीच में अगर बढ़ती प्रतिस्पर्धा के साथ जब इसमें कोई भी अगर आप उत्पादन करते हैं तो उसके लिए एक यहाँ पे गुणवत्ता प्रदान करती है ISO, ठीक है। यहाँ पे थर्ड पॉइंट पर लिखी हुई क्या है कि पैसे और समय दोनों को बचाएं, इससे कम लागत में उत्पादन बढ़ जाती है। यह एक तरह का आपको सही यहाँ पे मटेरियल बताएगी, मीन्स एक तरह का बढ़िया मटेरियल बताएगी कि आप जो प्रोडक्ट को जो उत्पादन कर रहे हैं वो सही ढंग से करें तो इससे आपको एक बार में ही आपको जो पैसे लगेंगे उसके बाद आपको एक अच्छी यहाँ पे प्रोडक्ट को मिल जाएगी, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे समय समय पे बताते रहती है, ठीक है। नीचे के पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि अपने व्यवसाय उद्योग में आने वाली अवरोधों को कम कर सकते हैं। मीन्स ये आपको समय से पहले ही आपको बता देती है कि आप अगर जो प्रोडक्ट की क्वालिटी में जो यहाँ पे जो चेंज किए हैं तो वो आपके लिए बहुत हार्मफुल है, तो इसीलिए आप सही क्वालिटी का इस्तेमाल करें और एक सही प्रोडक्ट को निर्माण करें, इससे आपको व्यापार कंटिन्यू चलते रहेगी, ठीक है। पांचवें पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि सेवा वस्तुओं की बाजार में विश्वसनीयता बढ़ती है। मीन्स जो आप प्रोडक्ट जो बना रहे हैं वो अच्छी प्रोडक्ट की क्वालिटी है, तभी आपको यहाँ पे एक तरह का विश्वसनीय बन जाता है कस्टमर के बीच। आपके प्रोडक्ट को एक यहाँ पे विश्वसनीय के साथ यूज करते हैं और उसे बार बार आपके कंपनी से खरीदते हैं, ठीक है। इस पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि साफ सुथरा व्यवहार होने के कारण ग्राहक का विश्वास बढ़ता है और नए ग्राहक आकर्षित होते हैं। मीन्स कहने का मतलब है अगर आप कोई कंपनी है, वो कोई भी आपको खाने पीने की अगर कोई कंपनी है तो वहाँ पे एक तरह का साफ सुथरा होने के कारण ISO से अगर मान्यता प्राप्त है तो समझ आते हैं लोग कि ये जो कंपनी है एक अच्छी कंपनी है। यहाँ पे एक तरह का विश्वास बन जाता है आपके खाने पीने के सामानों को लेकर, और एक तरह का वहाँ पे जो नए ग्राहक है वो आपसे आकर्षित हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ सेवन पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि व्यापार में शुद्धता और बढ़ोतरी। मीन्स कहने का मतलब क्या है कि व्यापार में आपकी जो एक तरह का सही ढंग से काम कीजिएगा, शुद्धता के साथ काम कीजिएगा, उसके बाद आपको बढ़ोतरी भी होगी जब ISO के सदस्य हो जाते हैं तब। ठीक है, एट नंबर में लिखी हुई क्या है कि कार्यस्थल में शुद्धता और कर्मचारियों में उत्साह। मीन्स जो कार्यस्थल है वहाँ पर भी आपको एक देखने को मिलेगी कि काफ़ी साथ काम हो रही है, उसके बाद कर्मचारियों में उत्साह भी रहेंगे कि वो एक अच्छे काम कर रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह से ISO के फायदे होते हैं। चलिए इसका टाइप के बारे में जानते हैं कि ISO के कितनी टाइप होते हैं। तो, तो नॉर्मली देखा जाए तो ISO के नाइन टाइप होते हैं, जो यहाँ पे ISO यहाँ पे यहाँ पे सभी चीज़ को यहाँ पे देख रेख करती है। जैसे कि नंबर वन पर देख सकते हैं ISO 9001 जो 2008 में इस यहाँ पे सर्टिफिकेट को यहाँ पे बनाया गया था, जो क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम को देख रेख करती है, या तो जो क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम को देख रेख करती है। ठीक है, यहाँ पे ये इन्वायरमेंटल सिस्टम को देख रेख करती है, यहाँ पे फूड सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम को देख रेख करती है, यहाँ पे इंफॉर्मेशनल सिक्योरिटी मैनेजमेंट सिस्टम को देखती है, यहाँ पे आईटी सर्विस मैनेजमेंट सिस्टम को देखती है, यहाँ पे एनर्जी मैनेजमेंट को सिस्टम को देखती है, learning service for non for education training को ये देख रेख करती है, और लास्टली यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे मेजर मैनेजमेंट सिस्टम को देख रेख करती है। मीन्स जितनी भी यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन है ISO के, ये एक तरह सर्टिफिकेट देती है ये सारी संस्था को कि यहाँ पे, और ये सब जितनी भी यहाँ पे जो ISO के जो ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ पे जितनी भी अलग अलग जो सर्विस है यहाँ पे सभी को देख रेख करती है। ठीक है, तो मुझे आशा है कि आपको ISO के बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा कि iso kya hota hai, इसके यूजेस के बारे में, इसके टाइप के बारे में। तो वीडियो देखने का थैंक यू. चैनल में नए आए हैं चैनल को कल ही सब्सक्राइब हो सके वीडियो को कर दीजिए लाइक। धन्यवाद।